विद्यार्थियों, हमने पिछले वीडियो में वैक्सीन के बारे में बात की थी। आइए इसी तरह का एक और शब्द है जो चिकित्सा क्षेत्र में बहुत ज़्यादा प्रयोग में आता है और वह शब्द है प्रतिजैविक या antibiotic. आपने देखा होगा जब कभी आप बीमार होते हैं और डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपको अन्य दवाओं के साथ में कुछ प्रतिजैविक या antibiotic दवाएं भी लिखते हैं, या आपने घर में अपने बड़ों के मुंह से सुना होगा कि किसी व्यक्ति को antibiotic दवाएं दी जा रही हैं। तो ये antibiotic या प्रतिजैविक क्या है, आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। तो प्रतिजैविक नाम से ही लगता है कि प्रतिजैविक मतलब ये ऐसे सूक्ष्म जीवों के प्रति रोधकता पैदा करता है, इसलिए इसे प्रतिजैविक कहते हैं। प्रतिजैविक सामान्यतः जीवाणुओं यानी बैक्टीरिया तथा कवकों से बनाए जाते हैं। सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनतीस में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा पहली वैक्स पहली प्रतिजैविक बनाई गई, जिसका नाम उन्होंने रखा पेनिसिलिन। जब अलेक्जेंडर फ्लेमिंग अपने प्रयोगशाला में कार्य कर रहे थे, वे कवक के संवर्धन पर कुछ रिसर्च कर रहे थे, खोज कर रहे थे, तो उन्होंने देखा कि कि जो कवक है वह कुछ विशेष प्रकार के जीवाणुओं की वृद्धि को रोक देता है तथा उन जीवाणुओं को नष्ट कर देता है। तो इस प्रकार उन्होंने देखा कि कवक जो है कुछ विशेष रोग कारक जीवाणुओं की वृद्धि को जब रोकता है तो इससे उन्होंने जो औषधि बनाई, कवक के कवक से जो औषधि बनाई उसका नाम उन्होंने पेनिसिलिन रखा। पेनिसिलिन आज भी बहुतायत में प्रयोग में लाई जाती है। इसके अलावा स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, एरिथ्रोमाइसिन ऐसी अनेक प्रतिजैविक औषधियां हैं जो विभिन्न रोगों के उपचार में काम आती हैं। तो जो प्रतिजैविक औषधियां होती हैं ये प्रायः कैप्सूल या टैबलेट के रूप फॉर्म में होती हैं। और आपने देखा होगा कि जब हम इन प्रतिजैविक औषधियों का उपयोग करते हैं तो हमारे शरीर में एक प्रतिरक्षा तंत्र विकसित होता है जो रोग कारकों से हमें बचाता है। तो आज के इस वीडियो में आपने देखा कि जो सूक्ष्मजीव हैं, सूक्ष्मजीव हमारे लिए फायदेमंद भी हो सकते हैं, जैसे कवक और जीवाणु। प्रतिजैविक के रूप में मानव शरीर की, मानव जीवन की रक्षा में ये काम आते हैं, लेकिन कभी भी हमको डॉक्टर की सलाह के बिना प्रतिजैविक औषधियों का प्रयोग अपने मन से नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर हम अनावश्यक रूप से प्रतिजैविक औषधियों का प्रयोग करते हैं तो जब हमारे शरीर को आवश्यकता होती है प्रतिजैविक की, उस समय फिर ये प्रतिजैविक उतने असरकारक नहीं होते हैं। इसके अलावा जब अनावश्यक रूप से हम प्रतिजैविकों का उपयोग करते हैं तो ये हमारे शरीर में पाए जाने वाले जो लाभदायक जीवाणु हैं उनको भी नष्ट कर देते हैं। इसी तरह जो वायरल रोग हैं या विषाणु जनित रोग हैं उनमें भी ये प्रतिजैविक ज़्यादा कारगर नहीं होते हैं। इसलिए हमें बिना सोचे समझे किसी भी बीमारी में प्रतिजैविक औषधियों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, बल्कि डॉक्टर की सलाह से ही प्रतिजैविक औषधियों का प्रयोग करना चाहिए। तो आज के इस वीडियो से आपको ये पता चला होगा कि सबसे पहले उन्नीस सौ उनतीस में सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा पेनिसिलिन की खोज की गई थी। यह आपकी परीक्षाओं में भी एक प्रश्न के रूप में आ सकता है तथा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इसे पूछा जाता है कई बार। आशा है आज का यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अपने आगामी वीडियो तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।